हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। और ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके लिए निकल करके आ रही है। अगर आप UPTET की परीक्षा वाले अभ्यर्थी हैं, यानी अगर आप UPTET का फॉर्म फिल किए थे और टीईटी की परीक्षा देना चाहते हैं, तो एक बहुत ही ज़रूरी जानकारी है। आपको नई परीक्षा तिथि जो है वो घोषित कर दी गई है। और हालांकि अभी वेबसाइट जो है वो ओपन नहीं हो रही है, परंतु मैं आपको कुछ ऑफिशियल सोर्सेज दिखाता हूं जिसके माध्यम से आपको पता चलेगा कि ये एग्ज़ाम डेट जो है वो बिल्कुल ठीक रहेंगी। तो UPTET की परीक्षा जो है वो 23 जनवरी को निर्धारित है। आज 22 तारीख है, आज से ठीक एक महीने बाद आपका पेपर जो है होना निर्धारित किया गया है। तो जिन लोगों को भी पेपर देना है, बहुत ही अच्छी तरीके से अपनी प्रिपरेशन को फिर से एक बार धार देने का प्रयास करना शुरू कर दीजिए। देख सकते हैं ये सब चीज़ें अभी न्यूज़ में भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं, साफ साफ आप देख सकते हैं। न्यूज़ चैनल के माध्यम से मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। UPTET परीक्षा 23 जनवरी 2022 को आयोजित होगी। UPTET की परीक्षा के बारे में जो डेट दी गई है वो 23 जनवरी 2022 को दी गई है। तो यानी आज से आपके पास में एक महीने का समय लगभग बच रहा है। आप देख सकते हैं कि ये परीक्षा पहले कैंसिल हो गई थी, 28 नवंबर को परीक्षा होनी थी, आपको सबको मालूम है, लेकिन ये परीक्षा कैंसिल हो गई थी क्योंकि पेपर जो है वो लीक हो गया था, लोगों तक पहुंच गया था। आप देख सकते हैं कि प्राथमिक स्तर में one two nine one six eight two eight परीक्षार्थी ये संख्या दी हुई है और उच्च प्राथमिक स्तर में eight seven three five five three इतने परीक्षार्थी जो है वो शासन की तरफ से शासनादेश जारी करके बताया गया था कि शामिल किए गए हैं। तो इनके जो है इनके बारे में कैसे जो है उनका एडमिट कार्ड वगैरह कैसा होगा, देखिए यहाँ पर इसके बारे में लिखा है। UPTET से जुड़ी अहम अपडेट ये है कि इसके एडमिट कार्ड फिर से जारी होंगे और अभ्यर्थियों को नए एडमिट कार्ड डाउनलोड करने होंगे, पुराने से उन्हें एग्जाम में एंट्री नहीं दी जाएगी। तो ये फ़िलहाल हवाले से बताया जा रहा है। वेबसाइट जो है वो अभी ओपन नहीं हो रही है, वेबसाइट ओपन करने का प्रयास किया गया था आपके सामने। एक बार हम फिर से ओपन करके देख लेते हैं यूपी डीएलएड की जो वेबसाइट है, हो सकता है खुल जाए <clears throat> लेकिन अभी ये ओपन नहीं हो रही है। देख सकते हैं आप, अभी ये ओपन नहीं हो रही है। तो फ़िलहाल जो है इस न्यूज़ के माध्यम से ही हम इस चीज़ को समझ रहे हैं। संभाव्यता जो तिथियां आपको दिख रही हैं वो आपको यहाँ पर क्लियर हैं। 23 तारीख को आपका पेपर होगा, प्रथम पाली 10 से 12:30 और द्वितीय पाली 2:30 बजे से 5 बजे तक होगा। ये पेपर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद की भी डेट्स आपके सामने यहाँ पर हैं। 25 तारीख को आपको देखना है कि OMR sheet bundle कर लिया जाएगा। 27 तारीख को ये जो आंसर की है आपकी वो वेबसाइट पर जारी करी जाएगी और जो उत्तरमाला है ऑनलाइन पर आपत्ति दर्ज करने की जो तिथि होगी वो 1/2/2022 तक रहेगी और आपत्ति विषय पर विशेषज्ञ समिति गठित करके उसका निराकरण करने की तिथि 21 फरवरी 2022 निर्धारित की गई है। तो फिलहाल ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको यहाँ पर बताई इन डेट्स को। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को जल्दी से जल्दी इसकी तैयारी शुरू करने के लिए आपको 23 तारीख की जो डेट है, 23 की जो डेट है, 23 जनवरी की जो डेट है, इसको ध्यान से बिल्कुल अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि ये परीक्षा इस तिथि को होने वाली है। फिलहाल तो यही खबर है। आगे अगर इस पर कुछ फिर से चेंजेस आते हैं, शासन के आगे कुछ नए आदेश आते हैं, कुछ चेंजेस आते हैं, तो उसके बारे में मैं आपको अपडेट करता रहूँगा, क्योंकि चुनाव के भी समय चल रहे हैं, हो सकता है कि इसके बारे में कुछ नया अपडेट भी आए, पर फिलहाल तो यही अपडेट आपके सामने आया हुआ है।
तो आपकी परीक्षाओं के लिए शुभकामनाओं सहित selection mentor आप सभी लोगों के अच्छे से अच्छे नंबर लाने की शुभ उम्मीद करता है, कामना करता है। फिर मुलाकात करेंगे इसी तरीके किसी दूसरे वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।